Hello guys, welcome back to your favourite channel logical fantasy trick. इस वीडियो में गाइस बात करूंगा क्वालिफायर वन मैच की। कोलकाता होने वाली आमने सामने हैदराबाद के, यानी सनराइजर्स के सामने होने वाला है नाइट राइडर्स। इस वीडियो में पूरी क्लैरिटी के साथ आपको समझाऊंगा कि आपको अपना फैंटेसी टीम कैसे क्रिएट करना चाहिए। अब मैं इस वीडियो की शुरुआत आप लोगों से दो तीन चीज पूछ के करना चाहूंगा। ये मैच वैसे अहमदाबाद में होगा, लेकिन अगर आप ये वीडियो देख रहे हो और आपके मन में भी चार पांच नाम गूंज रहे हैं कि उनको लेना कैसे और लेना भी है तो कैप्टन करना है या नहीं करना है, तो जरा आप जवाब दीजिए। सुनील नारायण ने आपके मन में होगा उनके बारे में, ट्रेविस हेड आपको लग रहा होगा कि बहुत ज्यादा रन बनाने वाले हैं, आंद्रे रसेल जिनके बारे में आपको लग रहा होगा, तीसरा नाम मिशेल स्टार्क का लेना चाहूंगा क्योंकि ऐसे बड़े मैचेस में बड़े नाम का होना बहुत जरूरी है। And the fourth one, fifth one Abhishek Sharma. अब अभिषेक शर्मा वही खिलाड़ी है जिनके बारे में अगर आप, अगर आपको नहीं पता, इस सीजन में सबसे ज्यादा छक्के लगाने वाले खिलाड़ी है। I know you are smiling, 41 sixes उसने लगाए हैं। और आंद्रे रसेल जिनके बारे में मैं आगे आगे अभी आपको बताऊंगा, लेकिन what about Sunil Narine, क्या आज इन्हें कैप्टन करना है नहीं करना है? 40 टू 50% लोग इन्हें कैप्टन करके चल रहे हैं। ये सारी बातें मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में। ना केवल जो डेटा मैं आपको बताऊंगा और जो चीजें बताऊंगा उसको आप उससे कुछ सीखेंगे, बल्कि कुछ चीजें जो आपको पता है और वो आप भूल चुके हो वो भी मैं आपको याद दिलाऊंगा कि टीम कैसे बनानी है। शुरुआत करेंगे सबसे पहले दोस्तों, ये जो वेन्यू है ना, ये है नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद का, जहां का कुछ डेटा अगर आप ध्यान से देखोगे ना, आपको लग रहा होगा कि ये सभी प्लेयर रन बनाने वाला है। आपको लग रहा होगा कि सुनील नारायण आएंगे ताबड़तोड़ बैटिंग करेंगे, ट्रेविस हेड ताबड़तोड़ रन बनाएंगे, आंद्रे रसेल हो या फिर अभिषेक शर्मा ओपनिंग करते हुए ताबड़तोड़ रन बनाएंगे। लेकिन डेटा कुछ और ही कहता है, डेटा बिल्कुल उल्टा उल्टा कहता है। क्या कहता है चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले आप लोग यहां पर देखिए, इस पिच पर जो हुए हैं जितने मैचेस उन सबको दिखाऊंगा। पिछला मैच तो वॉश आउट हो गया बारिश की वजह से, लेकिन यहां पर ध्यान से देखिए, पहला जो मैच होता है इस पिच पर पांचवा मैच होता है, वहां पर वृद्धिमान साहा केवल 19 रन बनाते हैं, ईशान किशन जीरो पे आउट हो जाते हैं, यानी कि दो ओपनर फ्लॉप हो रहे हैं यहां पे। ध्यान से समझते चलिए, सुनिए, सुनते चलिए। बारहवां मैच के अंदर ट्रेविस हेड और अग्रवाल, मयंक अग्रवाल 19 रन और 16 रन बनाते हैं। इस मैच के अंदर भी ट्रेविस हेड से एक्सपेक्टेड, एक्सपेक्ट यही किया जा रहा था कि वो लंबा स्कोर करेंगे, लेकिन 19 रन बनाए। उसके बाद सत्रहवां मैच इस पिच पर होता है जहां पर Wriddhiman Saha flop, Shikhar Dhawan Bairstow flop, तीन के तीन ओपनर यहां पे फ्लॉप हो रहा है, यहां पर दो ओपनर फ्लॉप हो रहा है और यहां पर दो ओपनर फ्लॉप हो रहा है। देखते चलिए, बत्तीसवां मैच होता है, उसके बाद उसमें वृद्धिमान साहा गिल फ्लॉप हो जाते हैं, पृथ्वी शॉ भी फ्लॉप हो जाते हैं, जेक फ्रेजर मैकगर्क जो कि दिल्ली के सबसे खतरनाक खिलाड़ी उभर कर निकले इस सीजन, वो भी यहां पर जो है ना कम ही रन बनाए थे, हालांकि ड्रीम टीम में आ गए थे, ठीक है, फिर भी यहां पर तीन ओपनर फ्लॉप हो रहे हैं। उसके ऊपर जो मैच आपको दिख रहा है वो पैंतालीसवां मैच है, वृद्धिमान साहा गिल फ्लॉप होते हैं, लेकिन इस मैच के अंदर अगर आप ध्यान से देखोगे तो कोहली की 70 रन की पारी आई थी। ये मोस्ट रिसेंट मैच है जहां 70 रन की पारी कोहली ने खेली। उसके बाद अगला जो मैच आता है उसमें शुभम गिल और सुदर्शन की शतकीय पारी, यानी कि दोनों प्लेयर ने शतक बनाए और दो प्लेयर रहाणे और रचिन रविंद्रा जो कि one of the greatest player में से एक है रचिन रविंद्रा, वो भी फ्लॉप हो गए, यानी कि दो ओपनर यहां भी फ्लॉप हो रहे हैं।
ठीक है, और यहाँ तो तीनों ओपनर फ्लॉप हो ही रहे हैं। काउंटिंग में अगर आप देखोगे तो एक भी मैच ऐसा नहीं है जहाँ पर ओपनर फ्लॉप नहीं हो रहा है। दो से नीचे तो फ्लॉप ही नहीं है, मतलब दो ओपनर फ्लॉप हो ही रहे हैं। हर मैच में कितने ओपनर होते हैं? टोटल चार, दो एक टीम के, दो एक टीम के, और उसमें से दो ओपनर मिनिमम फ्लॉप हो रहे हैं। आज जो सबसे बड़ा सवाल है, हमारे पास चार ओपनर है, कौन है? अभिषेक शर्मा है, ट्रेविस हेड है हैदराबाद की टीम से, सनराइजर्स की टीम से, नाइट राइडर्स की टीम से कौन है? रहमानुल्लाह गुरबाज। फिलिप साल्ट के ना होने की वजह से कौन होंगे? रहमानुल्लाह गुरबाज होंगे और सुनील नारायण होंगे। आप ड्रॉप किसे करोगे, पूरी क्लैरिटी बताने वाला हूं, बस वीडियो को देखते जाइए। यहां से हमने ये सीखा कि हम भी अपनी टीम से ओपनर पे ड्रॉप कर, ओपनर को ड्रॉप करने का रिस्क लेकर के चलेंगे और जो अपनी फैंटेसी टीम बनाएंगे वैसे। ये तो एक झलक है वीडियो की, आप वीडियो देखते जाइए, आपको बहुत क्लैरिटी देने वाला हूं। इनफैक्ट मैं यहां पर भी आपको बताता ही चलूं, बस एक चीज कहना चाहूंगा, वीडियो को लाइक करते हुए आप आगे जरूर बढ़िए। 15,000 का लाइक टारगेट देता हूं, केवल 15,000 जरूर पूरा कराना, आपको बहुत क्लैरिटी मिलने वाला इस वीडियो में। ऐसे बड़े मैच में कितना अच्छा, कितने अच्छे तरीके से एनालिसिस एंड प्रेडिक्शन जाती है, हमें आपको बताने की जरूरत नहीं। सो वीडियो लाइक करके ही आगे बढ़िए। अब देखिए ध्यान से, लोग गलती क्या कर रहे हैं, लोग छोड़ तो रहे हैं एक ओपनर को, लेकिन रहमानुल्लाह गुरबाज को छोड़ रहे हैं। लेकिन गुरबाज जो भले देखिए इनको मौका मिला दो मैच में, लेकिन दोनों के दोनों मैच के के आर के वॉश आउट हो गए बारिश की वजह से, तो प्रैक्टिस में नहीं है। लेकिन गुरबाज अच्छे खिलाड़ी हैं, विकेट कीपिंग का बैकअप भी होगा, तो क्या सीधे सीधे ड्रॉप करना सेंस बनता है? नहीं। लॉजिक बताऊंगा विकेट कीपिंग सेक्शन में कि किस तरीके से आप किस सिनेरियो में गुरबाज के साथ जाए और किस सिनेरियो में हेनरिच क्लासन, क्लासेन के साथ जाए। क्या पता कि क्लासेन ही फ्लॉप हो जाए और गुरबाज ड्रीम टीम के अंदर आ जाए, वो सिनेरियो भी डिस्कस करने वाले हैं। मैं आपको बताऊंगा कि कौन आपको अच्छा खासा विकेट निकाल करके देने वाले हैं, क्योंकि ये जो पिच है ये बनता है रेड और ब्लैक सॉइल से। अब इनका रोल भी रहता है, लेकिन इस मैच में शायद ज्यादा ना हो क्योंकि, अ, बारिश हुई थी और बारिश होने के बाद जो है ना इस, ये जो लॉजिक है थोड़ा सा ना बारिश के साथ वॉश आउट हो जाता है, ठीक है, तो बहुत फर्क नहीं पड़ता है। फिर भी मैं सारी चीजें बताऊंगा। जो ओपनर है, sorry captain vice captain Sunil Narine और ट्रेविस हेड के साथ जा रहा है, लेकिन जब जब केकेआर और हैदराबाद का मैच होता है, मैं आपको एक डेटा और दिखाऊंगा ना, आपको लगेगा कि ये क्या हो रहा है, एक ही प्लेयर हर मैच में ड्रीम टीम का कैप्टन कैसे बन सकता है। आगे चलिए वो डेटा भी दिखाऊंगा ड्रीम टीम का। फिलहाल सबसे पहले पिच रिपोर्ट पे आएंगे, पिच रिपोर्ट के बाद दोनों टीम का कंपैरिजन देखेंगे एंड उसके बाद एक एक करके सारे प्लेयर पे आएंगे, एनालिसिस करेंगे, क्रेडिट के हिसाब से किसको ड्रॉप करना है, ये सब कुछ देखने वाले हैं। तो आगे बढ़ते हैं और आपको टीम न्यूज बता देता हूं। इस मैच में एक प्लेयर है और वो है मार्को यानसन। इनके खेलने के चांसेस अकॉर्डिंग टू मी मैं मान के चल रहा हूं कि खिलाना चाहिए इस प्लेयर को, क्योंकि हैदराबाद की टीम में तीन नाम ऐसे हैं, पहला शाहबाज अहमद, दूसरा Abdul Samad and the third one वो आपको दिख जाएंगे, आ, मेरे ख्याल से, आ, एक और प्लेयर है, आ, मैं आपको लाइनअप में just give me just minute, give, give me a minute. यहां पे देखिए शाहबाज अहमद, अब्दुल समद और एक प्लेयर यहां पर आपको राहुल त्रिपाठी जो कि एड ऑन हुए हैं, राहुल त्रिपाठी। ये तीन प्लेयर में ना एक प्लेयर आपको आ, मतलब टीम के लिए कोई बहुत ज्यादा अच्छा रोल प्ले करते नहीं दिखेंगे, चाहे आप अब्दुल समद की बात कर ले या फिर शाहबाज अहमद की बात कर ले। शाहबाज अहमद और के नीतीश रेड्डी में मिलाकर के ओवर डिस्ट्रीब्यूट भी होता है तो उतना इफेक्टिव साबित नहीं हो पाते हैं। तो मार्को यानसन की वापसी इस मैच में मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूं। बाकी नीतीश राणा केकेआर की टीम से वापसी करेंगे, फिट भी है। और इसके बाद हैदराबाद की टीम तो आपको पता ही है सेम टीम के साथ जाएगी, जहां पर आपको एक स्पिनर जो है विजय व्यस्कांत कुमार ये आपको खेलते दिखाई देने वाले हैं। उसके बाद देखिए यहां पर जो मैचअप है वो आज की इस मैच के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। क्या मैचअप है? ट्रेविस हेड का भुवनेश्वर कुमार के साथ में। अब ये जो पिच है मैं बताता हूं, ये मैच होने वाला है अंडर लाइट, शाम का मैच है सेवन थर्टी के बाद, यानी कि अंडर लाइट रोशनी के अंदर मैच होने वाला, नाइट मैच आप बोलिए, ठीक है। अब अंडर लाइट बॉल जो है ना यहां पर नए बॉल से हरकत करती है और वहां पे रोल अदा करेंगे कौन? भुवनेश्वर कुमार। और उनका मैचअप भी ट्रेविस हेड के साथ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जनरली हम लोग क्या करते हैं, भुवनेश्वर को अपनी टीम में बैक करते हैं नए बॉल के साथ, मतलब पहले इनिंग में। लेकिन इस मैच में सेकेंड इनिंग में भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं कौन? सेकेंड बॉलिंग में भी भुवनेश्वर कुमार, इस बात को ध्यान देना। उसके बाद सबसे ज्यादा विकेट अभी तक ना केकेआर की टीम से वरुण चक्रवर्ती ने निकाले हैं 2023 से लेके अब तक। सो पहली प्रायोरिटी हमें देना है किसको? वरुण चक्रवर्ती को, जिन्होंने सबसे ज्यादा विकेट निकाले। नो डाउट हमारे पास ऑप्शन है सुनील नारायण का भी, लेकिन डेटा अगर आप देखोगे, अगर आप डेटा को फोकस करके टीम बनाओगे तो Sunil Varun Chakravarthy one of the most wicket taker रहा है 2023 से लेकर अब तक। अब नार, सुनील नारायण को देखेंगे तो वो ना सबसे ज्यादा छक्के लगाने वाले खिलाड़ियों में है अभिषेक के बाद। अभिषेक शर्मा ने सबसे ज्यादा लगाया है, लेकिन चार छक्के अगर सुनील नारायण लगा लेंगे तो उनके हो जाएंगे अभी तक के आईपीएल में सबसे ज्यादा सिक्सेस, ठीक है, क्योंकि इसी सीजन उसने थर्टी प्लस सिक्स लगाया है, यह भी अपने आप में चौंकाने वाली बात है। अब यहां पर देखोगे एक चीज और, और वो ये है कि इस वाले मैच में भुवनेश्वर कुमार ना, देखो अगर आप पैरामीटर देखोगे ना तो जसप्रीत बुमराह के बाद सबसे ज्यादा यॉर्कर डालने वाले खिलाड़ी भुवनेश्वर कुमार। तो भुवनेश्वर इसलिए भी और इंपॉर्टेंट हो जाएंगे क्योंकि यॉर्कर पता ही है आपको, जब यॉर्कर मिस होता है तो गिल्ली उड़ती है। अब ये कुछ मैचअप थे जो जो हमें ध्यान में रख करके चलना है। अब और भी कुछ मैचअप है जो हम आगे डिस्कस करेंगे, बाकी आगे मैं आपको बताऊंगा ही कि पांच टीम आप एक रुपए में कैसे खेल सकते हो। बस वीडियो देखते जाइए, ये ऑफर भी आपके लिए, यानी कि पांच टीम सिर्फ पांच रुपए में। उसके बाद जो डिटेल पिच रिपोर्ट अभी हम समझेंगे, उसके बाद पिच बिहेवियर देखेंगे, प्लेइंग इलेवन, प्लेइंग इलेवन देखेंगे पिच बिहेवियर के बेसिस पे। उसके बाद देखेंगे दोस्तों एक टीम का बैट्समैन दूसरी टीम के बॉलर के सामने कैसा खेल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों चार से पांच प्लेयर ड्रॉप करेंगे, दो ऐसे प्लेयर जिनको एक साथ नहीं लेना, ये सब हम देख रहे हैं। लेकिन अगर आप उनमें से हैं जो कई दिन बाद वीडियो पे आए हैं, चैनल पे आए हैं, तो मैं आपको बता दूं वीडियो आपके पास नहीं पहुंच पाती है, कई बार यूट्यूब नहीं भेजता है, तो आप ना हमेशा डेली सर्च करके देखा करिए logical fantasy trick YouTube channel, इस तरीके से सर्च कीजिए, वीडियो मिल जाएगी, या फिर सबसे आसान तरीका सब्सक्राइब कर लीजिए। सौ में से पैंतीस लोग केवल सब्सक्राइब करके देखते हैं, पैंसठ लोग बिना सब्सक्राइब के देखते हैं। अच्छी बात है, देखिए जैसे मर्जी आपकी है, लेकिन सब्सक्राइब करके देखोगे तो नोटिफिकेशन आपके डायरेक्ट फोन में जाएगा, समझ रहे हो आप, जब भी वीडियो डालूंगा उसका। अब चलिए मैं पिच रिपोर्ट बताना शुरू करता हूं। ये है अहमदाबाद का स्टेडियम, जहां पर दो चीजों का बड़ा महत्व होता है, रेड सॉइल ब्लैक सॉइल का। इस वाले मैच में हम लाइनअप के टाइम में क्लियर हो जाएगा हम लोगों के लिए कि कौन सी पिच यूज होगी, लेकिन अभी तक जो हिस्टोरिक डेटा रहा है इस वेन्यू का, चाहे वो रेड सॉइल हो या ब्लैक सॉइल हो, कुछ डेटा है, कुछ पैटर्न है जो हम रीड करने वाले हैं अभी, और उसके हिसाब से हम टीम बनाने वाले हैं। बाकी अगर कुछ बहुत मेजर चेंज होता है लाइनअप के टाइम पे तो वो मैं अपडेट करूंगा लाइव लाइव आकर के TELEGRAM पे।
फिलहाल पिच रिपोर्ट समझते चलिए। डेटा ध्यान से देखेंगे तो ये जो हाईली बैटिंग फ्रेंडली ट्रैक रहा है शुरू से ही, अभी आखिरी मैच तो बारिश की वजह से वॉशआउट हुआ, इस मैच में बारिश के चांसेस वैसे नहीं है, मैं आपको बता दूं, ठीक है। वहां पर अगर आप देखेंगे तो सभी मैच के अंदर हाई स्कोरिंग मैच हुए हैं। ध्यान से देखिए सभी मैच में देखिए 200 के आसपास, तो यहां पर 200 ही मान के चलिए तीन मैच हुए हैं, ठीक है, जिसमें 200 प्लस रन बने, 200 के आसपास रन बने या 200 प्लस आप कह सकते हो। यहाँ पर देखिए एक सौ निन्यानवे एक मैच में बना था। तो ओवरऑल कहने का मतलब यह है कि एक बेहतरीन वेन्यू होता है जहां पर रन बहुत बनते हैं, और जैसे रन बहुत बन रहे हैं इससे सीधा सीधा मतलब ये निकलता है कि बैटिंग ट्रैक है, और बैटिंग ट्रैक का मतलब कोई ना कोई बैट्समैन ड्रीम टीम का सीवीसी बन ही जाएगा। पहले पहला पॉइंट आपको ये याद रखना है। दूसरा पॉइंट आपको याद रखना है कि यहां पर ना नए बॉल से मूवमेंट मिलता है और अंडर लाइट बॉल जो है वो स्विंग भी करता है। सो यहां पर वो बॉलर जो ना स्विंग करना जानते हैं, जिनको पेस हासिल अच्छा खासा होता है, मूवमेंट जिनके बॉल में होता है, वो अक्सर कामयाब हो जाते हैं, वो पेस बॉलर। क्वालिटी स्पिनर की अगर मैं बात करूं तो जनरली यहां पर सेकंड इनिंग वगैरह में स्पिनर्स विकेट निकाल लेते हैं। यहां देखिए तीन विकेट, यहां पर देखिए दो विकेट, और उसके बाद आपको यहां भी देखिए दो विकेट, ठीक है। तो इस तरीके से हमें देखने को मिलता है। तो यहां पर हम स्पिनर्स लेंगे तो वो लेंगे जो सबसे ज्यादा क्वालिटी वाले होंगे, और वो भी लेंगे तो हम सेकंड इनिंग के अंदर लेंगे। लेकिन what about pace bowler, उसके लिए आपको समझना होगा ड्रीम टीम। ड्रीम टीम देखेंगे, जो बात मैं अभी आपको रिपीट किया हूं कि बैटिंग ट्रैक होने की वजह से कोई ना कोई बैट्समैन जो ड्रीम टीम का कैप्टन बन ही जाता है, वो बने इस मैच में छह से सात मरतबा। ध्यान से देखिए यहां पर आपको डेविड मिलर वाइस कैप्टन दिख रहे होंगे, Shubman Gill, Shashank Singh, Sai Sudharsan, Will Jacks, Shubman Gill, Sai Sudharsan, यानी कि विद बैट यहां पर टोटल देखे तो लगभग सात प्लेयर ऐसे हैं जो ड्रीम टीम के सीएनवीसी बन रहे हैं। लेकिन बॉलिंग की अगर बात करेंगे तो बॉलिंग में वो प्लेयर जो पावर प्ले डेथ के बॉलिंग करते हैं, जिनके बॉल में मूवमेंट होता है, वो आपको इजीली ड्रीम टीम के सीवीसी बनते दिखते हैं। जैसे जसप्रीत बुमराह को देखिए, मोहित शर्मा को देखिए, उसके आप आगे आएंगे तो यहाँ पर क्या कहते हैं उसको, ये मोहित शर्मा देखिए, मुकेश कुमार देखिए, यहाँ पर मुकेश कुमार और मोहित शर्मा। ऑलमोस्ट तीन मैच के अंदर हमने देखा कि वो प्लेयर जो आपको पावर प्ले डेथ के अंदर बॉलिंग डालते हैं वो ड्रीम टीम के सीवीसी बन रहे हैं। ऑलराउंडर की अगर मैं बात करूं तो वैसे ऑलराउंडर जिनकी बैटिंग चार पांच नंबर पर ही आ जाती है, वो आपको जनरली आपको ड्रीम टीम के सीवीसी बनते दिखाई देंगे। स्पिन कैटेगरी में देखेंगे तो आपको स्पिन कैटेगरी में अक्सर प्लेयर आते दिखाई देंगे, चाहे आप मोइन देखिए, जडेजा देखिए, अक्षर पटेल, राशिद खान, ये दो ड्रीम टीम। यहां देखेंगे तो आपको दिख जाएगा आर साई किशोर, यहां पर आएंगे तो आपको दिख जाएंगे नूर अहमद, यहां देखेंगे नूर अहमद। तो ऑलमोस्ट हर मैच में एक न एक स्पिनर्स जो रोल अदा करने वाले हैं वो आते दिखाई देते हैं इस पिच के हिसाब से। लेकिन जब जब ये दो टीम आमने सामने होती है तो डेटा हमारे हमें कुछ और बताता है। ध्यान से देखेंगे तो यहां पर जो हेड टू हेड मैच हुए हैं इन दोनों टीम के बीच में टोटल हुए हैं पांच। ये इस सीजन का मैच है जहां पर आंद्रे रसेल क्या बन रहा है, कैप्टन बन रहे हैं। अब रसेल को कैप्टन में मैं सर्किल कर ही दिया हूं, तो उससे पहला वाला मैच देख लीजिए 2023-24 के, रसेल यहां पर बन रहा है कैप्टन, यहां पर देख लीजिए रसेल बन रहा है कैप्टन, यानी कि टोटल मैं पांच मैच तो शो ही करा रहा हूं, तीन मैच में ड्रीम टीम का कैप्टन कौन बन रहा है, आंद्रे रसेल। एक मैच में तो वॉइस कैप्टन भी है।
ठीक है, तो ये मिस आउट नहीं करना आप, ये अंडरस्टिमेट नहीं करना, क्योंकि विद बैट भी बढ़िया खेलते हैं हैदराबाद के खिलाफ में और बॉलिंग से भी कंट्रीब्यूट करते दिखते हैं आंद्रे रसल, जो कि एक बेहतरीन ऑप्शन आज के इस मैच के लिए भी मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूं। अब एक चीज और ध्यान से देखोगे तो हर मैच के अंदर, ठीक है, बॉलिंग सेक्शन से वो प्लेयर जो पावर प्ले डेथ में बॉलिंग करते हैं ना, वो आते ही आते दिखाई देते हैं। वहां मार्कंडे देखेंगे, भुवनेश्वर देखेंगे, टी नटराजन वैभव अरोड़ा देखेंगे, टी नटराजन उमरान मलिक मार्को यानसन देखेंगे। यहां देखिए, यहां पर दिख जाएंगे उमरान मलिक दिखेंगे, भुवनेश्वर दिखेंगे, हर्षित राणा, टी नटराजन दिखेंगे, मयंक मार्कंडे दिखेंगे, पैट कमिंस दिखेंगे। तो अक्सर जो पेस बॉलर है जब जब मैच होता है, यानी कि शुरुआती ओवर में ही विकेट गिरते हैं, और यही रीजन है कि हर मैच के अंदर आप देखोगे तो बड़े प्लेयर ड्रॉप होते दिखेंगे ओपनिंग में। जैसे यहां पर भी नीतीश राणा वॉइस कैप्टन बन रहे हैं, यहां पर भी आपको मार्करम बन रहे कैप्टन, यहां पर भी राहुल त्रिपाठी वाइस कैप्टन बन रहे हैं रसल के साथ में। त्रिपाठी का वाइस कैप्टन बनना समझ रहे हो ना, मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन है, या मतलब ड्रीम टीम देख के आप एनालाइज कर सकते हो कि किस तरीके से आपको अपनी टीम बनानी चाहिए। मार्को यानसन के बारे में मैंने इसलिए कहा कि वो खेलते दिख सकते हैं, हर मैच में आपको मार्को यानसन दिख जाएंगे। Marco Jansen, Marco Jansen, Marco Jansen, Marco Jansen. So हर मैच में मार्को यानसन हमें हमें इस देखने को मिलते हैं खेलते हुए। इस बार जब मैच हुआ तो उसमें दिखे नहीं, लेकिन जब जब ये दो टीम आमने सामने होती है मार्को यानसन का परफॉर्मेंस बेस्ट निकल के आता है, ड्रीम टीम में आते हैं। सो इसीलिए मार्को यानसन अगर खेले तो आप उन्हें अपनी टीम में एज अ फिक्स प्लेयर के तौर पर भी लेके जा सकते हो। अब आज इस मैच में कैप्टन कौन होगा ये तो हम बताएंगे। अभी तक हमें सारा पता है मैच के बारे में कि मैच कैसा होगा, हो सकता है, किस तरीके से हमें टीम बनानी है, अब बनाने कैसे है चलिए हम आपको बताना शुरू करते हैं। पिच हमने अच्छे से समझ लिया, टीम कंपैरिजन हमने अच्छे से समझ लिया, ये दो चीज हमने समझ ली। अब हम आपको जो बताने वाला है उसको ध्यान से, अच्छा ये फाइनल पिच रिपोर्ट नहीं है, फाइनल हमारा TELEGRAM पे आने वाला, और TELEGRAM इसलिए भी जरूरी है ना, फाइनल पिच रिपोर्ट तो होता ही है, साथ ही साथ तीन ग्रैंड लीग की टीम आपको वहीं पे रेडीमेड देता हूं, जो भी प्रेडिक्शंस वीडियो के होते हैं उसके। तो डिस्क्रिप्शन में यहां लिंक दिखेगा, सबसे ऊपर तो आपको लिंक दिख जाएगा My11Circle का, फिर यहां पर दिखेगा TELEGRAM चैनल का, या फिर कॉमेंट में भी लिंक दिख जाएगा, तो ज्वाइन कर लीजिए TELEGRAM चैनल, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आज बड़ा मैच है तो बड़े मैच में आपका TELEGRAM पे होना बहुत ज्यादा जरूरी है। अभी तक तो हमने क्या समझा पिच रिपोर्ट। अब मैं पिच रिपोर्ट के हिसाब से टीम कंपैरिजन करके आपको बताता हूं, ध्यान से देखिए। पहले टीम हमारे पास कौन है, केकेआर की टीम है। गुरबाज की बात करें तो इनको आप सस्पेंस में रखिए। Sunil Narine trusted with bowling, Venkatesh Iyer यहां पर दिखेंगे जो ट्रस्टेड मान सकते हैं, लेकिन मैचअप जो है ना वो हैदराबाद के बॉलर के साथ में खराब है, अच्छा नहीं है, आउट होते हैं जनरली, और आखिरी मैच में भी फोर्टी प्लस रन बना करके आ रहे हैं, सो एक रिस्क रहेगा। तो यहां पर आप इनको आप छोड़ के ही चलिए फिलहाल। तो श्रेयस अय्यर ट्रस्टेड है, नीतीश राणा एक ट्रस्टेड है, तीन ऑप्शन आपके पास हो जाएंगे केकेआर की टीम से। लेकिन हैदराबाद की टीम में देखेंगे तो ट्राविस ट्रस्टेड है, अभिषेक है, राहुल त्रिपाठी, नीतीश रेड्डी, हेनरिच क्लासेन। अगर आप केवल राहुल त्रिपाठी को भी इग्नोर करोगे, ठीक है, तो हमारे पास टोटल चार ऑप्शन मिलता है किस चीज का, ट्रस्टेड ट्रस्टेड प्लेयर का, जिन्हें आप बैक कर सकते हो। सो टोटल हमारे पास सात ऑप्शन है बैटिंग सेक्शन से टॉप ऑर्डर में से बैक करने के लिए। हम फिर रिस्क किस पे लेंगे, सो बाकियों पे रिस्क लेके चलेंगे लॉजिकली, आगे बताऊंगा। फिलहाल केकेआर की टीम में देखेंगे बॉलिंग सेक्शन से हमारे पास कौन है, मिशेल स्टार्क, हर्षित राणा, वरुण चक्रवर्ती, वैभव अरोड़ा। अब ये चार ऑप्शन, दो ऑप्शन हमारे पास कौन है, सुनील नारायण है, आंद्रे रसल ग्रुप में छह ऑप्शन बॉलिंग का है। यहाँ पे हैदराबाद की टीम में देखें तो हमारे पास टी नटराजन, विजय व्यस्कांत, भुवनेश्वर कुमार, पैट कमिंस है। और ऊपर आप आएंगे तो हमारे पास एक ऑप्शन शहबाज अहमद का आ जाता है एंड जो दूसरा ऑप्शन है वो नीतीश रेड्डी का आ जाता है। तो ये दो ऑप्शन ना हल्का हो जाता है किसके सामने, सुनील नारायण और आंद्रे रसल के सामने। सो बॉलिंग हेवी टीम किसकी हो जाती है, केकेआर की ऑब्वियसली। और जो फॉर्म है, जो रुतबा कह सकते हो, दो दो मैच वॉश आउट होने के बाद भी ये टीम अभी भी बनी हुई है और आपको टक्कर देती दिख रही है सभी टीम्स को। मतलब अभी इस आईपीएल 2024 का नंबर वन टीम अगर मैं कह दूं तो ये कोई बुराई नहीं होगी। नंबर वन टीम अभी आप मान के चलिए, और मुमकिन है ये मैच तो फेवर में जाए ही इनके, लेकिन ये आईपीएल भी इनके फेवर में चला जाए, ये भी पॉसिबल है। अब मैं आपको कंपोजिशन बता देता हूं। देखिए डेथ बॉलर ओपन बॉलर बताऊंगा, फिर कंपोजिशन बता दूंगा, यानी कितने प्लेयर हम किस टीम से लेंगे। डेथ बॉलर ओपन बॉलर हमारे लिए बहुत वर्क करता दिखाई देने वाला, सो ध्यान से समझते चलिए। केकेआर की टीम में डेथ के अंदर कौन करेंगे, हर्षित राणा, मिशेल स्टार्क, रसेल भी कर सकते हैं, इस बात को ध्यान में रखिएगा। उसके बाद पावर प्ले में कौन करेंगे, हर्षित राणा, मिशेल स्टार्क करेंगे, वैभव अरोड़ा भी करते दिख सकते हैं। पूरे ओवर कौन करेंगे, Harshit Rana, Varun Chakravarthy, Narayan, Russell, Mitchell Starc, Vaibhav Arora. Chances सभी के हैं कि आपको इस मैच में अच्छा परफॉर्म करके देंगे, लेकिन सिनेरियो वाइज अगर आप लेंगे तो आपकी टीम यूनिक बनेगी। हैदराबाद की टीम के साथ भी वही है, टी नटराजन, पैट कमिंस करेंगे डेथ में। यहाँ पर के नीतीश रेड्डी आखिरी मैच में किए थे, लेकिन यहाँ पर पैट कमिंस से एक्सपेक्ट करूंगा मैं। पावर प्ले में भुवनेश्वर के साथ पैट कमिंस करेंगे। पूरे ओवर कौन करेंगे, T Natarajan, Bhuvneshwar Kumar, Pat Cummins, Vijay Viyaskanth, Nitish Reddy और शाहबाज। यह आपको ऑलमोस्ट पूरे ओवर करते दिखाई देंगे, लेकिन जो ओवर कटेंगे नीतीश रेड्डी शाहबाज में करेंगे, और अगर मार्को यानसन खेलते हैं, ठीक है, तो मार्को यानसन तीन ओवर आप एक्सपेक्ट करके चल रहा है, तीन ओवर उनसे एक्सपेक्ट मैं करूंगा जिनको खिलाना चाहिए। बाकी दोस्तों इस मैच का स्ट्रक्चर अगर मैं आपको बताऊं तो सब जो मैक्सिमम लोग सेफ स्ट्रक्चर लेके जा रहे हैं वो दोस्तों लेके जा रहे हैं क्या, एक चार तीन चार तीन तीन का, चार बैट्समैन, तीन बॉलर, तीन ऑलराउंडर और एक विकेट कीपर। आपको क्या करना, मिनी ग्रैंड लीग की टीम में चार ऑलराउंडर लेना है और चार बॉलर लेके जाना है, और दो दो ऑलराउंडर, चार बॉलर, चार बैट्समैन के साथ जाना है। लेकिन ग्रैंड लीग की टीम में आप क्या करिए, पांच बॉलर लेकर के जाइएगा, तीन बैट्समैन के साथ जाना है। इस तरीके से आपको टीम बनानी है, यानी कि आपको रिस्क लेकर के चलना है, किसी न किसी बैट्समैन पर ही पांच बॉलर भी आप लेकर के चल सकते हो। वैसे जो सबसे सेफ रहेगा वो ये रहेगा, चार बैट्समैन चार बॉलर के साथ जाइए। तो फिर इस मैच में कॉम्बिनेशन की बात कर लेते हैं, अब कितने प्लेयर किस टीम के लेंगे हम। तो इस मैच में दोस्तों केकेआर के आप ना छह, केकेआर के छह प्लेयर ले सकते हैं, या जो टीम पहले बॉलिंग करे उसके आप छह प्लेयर ले सकते हो। और इस मैच में जो पहले बॉलिंग करे या केकेआर के जीतने के भी चांसेस हाई रहेंगे, ये बात ध्यान देके चलना। अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूं इस मैच का कैप्टन वाइस कैप्टन, बॉलिंग और ऑलराउंडर से आप इस मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन बना करके चल सकते हो। कौन होगा बॉलर, कौन होगा ऑलराउंडर, वो जिन्हें आपको करना है। एक बैट्समैन जिसे आप सीवीसी में ट्राई कर सकते हैं, ये भी बताएंगे। फिलहाल आपको ये बता देता हूं जो टीम आप बनाओगे वो कहां बनाओगे। एक रुपए में पांच मेगा कॉन्टेस्ट कैसे खेलोगे, कुछ भी नहीं करना है। My11Circle का लिंक दिया हूं डिस्क्रिप्शन में, पिन कमेंट में सबसे ऊपर जाइए, डाउनलोड करिए, रजिस्टर करिए। रजिस्टर करने के एक घंटे के अंदर अगर आके आकर के आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन करेंगे तो आपकी एंट्री फी केवल एक रुपये होगी, वो भी पांच पांच टीम लगा सकते हो। और वो जो एंट्री फी एक रुपये होगी ना, यानी कि देखो जहां आप 49 खर्च करते हो यहाँ पर एक रुपए में एक टीम है, यानी पांच रुपए में केवल पांच, केवल पांच रुपए में पांच टीम लगा सकते हो, समझ रहे हो आप। और ये जो कॉन्टेस्ट है मेगा कॉन्टेस्ट, इसका पहला प्राइस ही शुरू होता है एक करोड़ से। इसके और ऊपर बहुत बड़े बड़े प्राइजेस हैं। और आप सबको बता दो, आप सब हमारे स्पेशल यूजर हो, उसके लिए हमने एक कोड बनवा रखा है। पहली बार डिपॉजिट करना मेरे भाई, तो आप क्या करना, बीस परसेंट एक्स्ट्रा कैश लेने के लिए मेरा कोड यूज करना LOGICAL20, बीस परसेंट एक्स्ट्रा कैश। क्या मतलब है इसका, ध्यान से समझिए। इसका मतलब है अगर आप हजार रुपया भी डालोगे मेरे भाई, आपको मिलेगा बारह सौ रुपया, पांच सौ रुपया भी डालोगे छह सौ रुपया मिलेगा, दो सौ भी डालोगे तो मिलेगा दो सौ चालीस रुपया। ये रियल कैश है, बस ये कोड यूज करना है L O G I C A L two zero logical twenty. ये कोड यूज करते आपको ये सारे बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। आपको कैशबैक जो है ना, क्या बोलते हैं उसको, बोनस के तौर पे तो आपको मिल ही रहा है, पंद्रह सौ का बोनस आप सबके लिए लेके आया हूं, लेकिन ये रियल कैश है, इसका फायदा उठा लीजिए। कोड हमारा यूज कर लेना डिपॉजिट करते टाइम में। अगर आप ऑलरेडी खेल रहे हो तो फ्रेंड्स को बताइए, फैमिली मेंबर में किसी का फोन लेकर रजिस्टर करिए, लेकिन ये ऑफर जाने मत दीजिए। पांच रुपए में पांच टीम, मैं तो कहूंगा ग्रैब करिए। पूरी वीडियो का एनालिसिस फॉलो करके आप टीम जरूर लगा लेना, आपको ये जो ऑफर मिल रहा है उसके बेसिस पे। विकेट कीपिंग की बात करते हैं, गुरबाज प्रैक्टिस में है नहीं, क्लासेन सबसे सेफ ऑप्शन लग रहे होंगे आपको, लेकिन मैं आपको एक चीज बताता हूं सबसे सिंपल तरीके से। विकेट कीपिंग में आपने जो भी टीम पहले बॉलिंग करे ना, उसके विकेट कीपर के साथ जा सकते हो आज इस मैच के लिए। और मुमकिन है, मुमकिन है कि ये मैच जो है ना, अगर केकेआर जीतती है तो है ना, तो है ना इनको ना पहले बॉलिंग ही करना चाहिए। चेस करते हुए ये आपको इजीली अच्छा इफेक्ट दे सकती है। ये वेन्यू भी चेस करने वाले को सपोर्टिव रहेगा, आ, इसके लिए ये काम हो, करते हुए दिखाई दे सकती है। तब जाके आप उस केस सिनेरियो में केवल गुरबाज के साथ भी जा सकते हो। हालांकि सेफ ऑप्शन क्लासेन के साथ लोग जा रहे हैं, लेकिन क्लासेन के साथ जा तो रहे हैं, ठीक है, गुरबाज उतने बुरे ऑप्शन नहीं है, सबसे ज्यादा अपॉर्चुनिटी के साथ गुरबाज आ रहे हैं। चूंकि वो ओपनिंग मेंशन होंगे, चूंकि प्रैक्टिस में नहीं, इसलिए ट्रस्ट लोग दिखा नहीं रहे। मैं आपको कहूंगा ग्रैंड लीग की टीम में आप गुरबाज के साथ ही जाइए, ठीक है, ये बात ध्यान देके चलना। हेनरिच क्लासेन को पहले बॉलिंग जब आए उनकी तो आप कवर कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन से देखते हैं किसे लेने वाले हैं। सबसे पहले वेंकटेश अय्यर की बात करें। वेंकटेश अय्यर का ये सीजन उतना बढ़िया नहीं रहा है, या आपको 42 रन दिखाई जरूर दे रहे होंगे, लेकिन ये, ये सीजन उतना बढ़िया रहा नहीं है। मैं तीन नाम लेने वाला हूं, नीतीश राणा, वेंकटेश अय्यर, श्रेयस अय्यर। इन तीनों नामों में देखोगे दो नाम, वेंकटेश अय्यर, नीतीश राणा। नीतीश राणा को उतना मौका मिला नहीं, वेंकटेश को मिला है तो उतना बढ़िया परफॉर्म नहीं किया, और श्रेयस अय्यर फॉर्म में आए नहीं है जिस तरीके के वो खिलाड़ी है। तो मैं आपको बता दूं, अगर आप इन तीनों नाम में किसी पर रिस्क लेना चाहो तो पहले खिलाड़ी बन जाते हैं वेंकटेश अय्यर, जिन पे आप रिस्क लेके चल सकते हो। सबसे सेफ ऑप्शन रहेगा इन दोनों नाम में, वो रहेगा वेंकट श्रेयस अय्यर को लेके जाना, क्योंकि ये इजीली आपको 25-30 रन बना लेंगे और ड्रीम टीम में आ जाएंगे, क्योंकि ये खिलाड़ी एक्सपीरियंस के साथ खेलेंगे। बड़ा मैच है, बड़े मैच में बड़े खिलाड़ी प्रेशर हैंडल कर लेते हैं। इसके लिए आप इस खिलाड़ी को मैं कहूंगा फिक्स लेके जाइए बाय डिफॉल्ट। लेकिन what about Nitish Rana, आपको कवर करना हो, पहले बैटिंग हो केकेआर की, कवर करिए आराम से। पहले बैटिंग में मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि आपको अच्छा करते देंगे। हालांकि ये सेकंड बैटिंग के अंदर भी जनरली नीतीश राणा जो है वो बढ़िया परफॉर्म करके आपको कई बार दे देते हैं, लेकिन फिलहाल हम पहले बैटिंग के अंदर लेके जाएंगे। यहां पर बात करते हैं अभिषेक शर्मा की और ट्रेविस हेड की। ट्रेविस हेड जो कि खिलाड़ी बहुत खतरनाक है। देखिए मैं दो चीजें बताऊंगा, साइकोलॉजी, साइकोलॉजिकल लेवल पे अगर आप देखोगे ना तो ये खिलाड़ी ना आपको या तो कैप्टेंसी की पारी खेल के जाएगा, या captaincy in the sense vice captaincy भी, ठीक है, या फिर फ्लॉप होता दिखाई देगा, या इस लेवल के ही खेल इससे खेलने आते हैं। लेकिन इससे पहले जो मैचेस हुए हैं ना, वो मैच बहुत बड़े नहीं थे। यहाँ एक गलती कहते हैं ना, गलती होगी तो यहाँ पर बहुत बहुत भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। तो यहाँ पर ना प्रेशर वाला मैच होगा। फिर भी अगर टीम मैनेजमेंट की तरफ से ये कहा जाता है कि जाकर खुल के आओ, तो फिर ये खिलाड़ी आज भी बहुत लंबा स्कोर मारने वाले, बहुत पिटाई करने वाले हैं। लेकिन अगर प्रेशर होता है कि नहीं थोड़ा संभल के खेलना है, फिर ऐसे खिलाड़ी का परफॉर्मेंस नहीं आ पाता है। डक पे आउट होके आ रहे हैं, I think so कि इनको आज प्रेफरेंस देनी चाहिए ओपनली खेलने का, तब जाके ये बढ़िया खेलेंगे डेफिनेटली। और उस केस सिनेरियो में मैं कहूंगा इन्हें अपनी टीम में फिक्स लेके जाना। लेकिन अभिषेक शर्मा को केवल पहले बैटिंग में लेकर के जाइएगा। उस केस सिनेरियो में जब इन्हें आप फिक्स लेके जाए तो एक रिस्क आप इन पे लेके भी चल सकते हो, जो मैं क्रेडिट वाले लॉजिक में समझाऊंगा कि कैसा आपको लेके जाना है रिस्क, क्योंकि ये अलग क्रेडिट के प्लेयर है, ये अलग क्रेडिट के प्लेयर है, तो आपको क्लियर हो जाएगा। अब्दुल समद उतने सेफ ऑप्शन नहीं रहेंगे, आप छोड़ देना, बैटिंग ऑर्डर भी नीचे आ रहा, हमें पता नहीं ये इनको क्यों अपनी टीम में रखा गया है, है ना, अभी तक तो कोई बहुत ज्यादा रोल हमने देखा नहीं है। दो और प्लेयर है, रिंकू सिंह भी उतना बढ़िया नहीं किए इस बार, तो आप इन पर रिस्क ले सकते हो छोड़ने का। हालांकि इनको अगर प्रमोट किया जाता है तो ये कभी भी बहुत बड़े ट्रम्प प्लेयर हो सकते हैं। So as a trump player हम इनको अपनी टीम में इनिंग वाइज जो बताऊंगा, ग्रैंड लीग के पिक उनके ब-, उनमें लेके चलूंगा, बताऊंगा कि राहुल त्रिपाठी एक बार जब केकेआर और, अ, एसआरएच का मैच था, उस मैच में राहुल त्रिपाठी ड्रीम टीम के वाइस कैप्टन भी थे, जो मैंने आपको अभी बताया, यानी पोटेंशियल प्लेयर के अंदर है, परफॉर्म करके दे सकते हैं। टॉप थ्री फोर प्लेयर में खेल रहा है, मुमकिन है ये आज अच्छा करके आपको दे देंगे। जब एसआरएच की टीम सेकंड बैटिंग करने आएगी तो आप इस प्लेयर को लेकर के जरूर जाइएगा, क्योंकि पहले बैटिंग करते हुए किस लेवल की के डोमिनेशन के साथ आती है एसआरएच, आपको हमें बताने की जरूरत नहीं है। तो इसीलिए सेकंड बैटिंग होगी तो इनके चांसेस रहेंगे कि आपको बढ़िया करके आपको दे सकते हैं। वही बात करते हैं दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन में किसे लेने वाले हैं। पहले प्लेयर हमारे पास कौन है, सुनील नारायण है। अब देखिए विद बैट अगर फ्लॉप भी होते हैं ना तो ये पिच यहां पर ये विकेट ले जाएंगे इजीली, दो विकेट इनको एक्सपेक्ट मैं करके चल रहा हूं कि इनको मिल जाएंगे। तो यहां पे ये बड़ा रिस्क हो जाएगा ड्रॉप करने का। आप अपनी टीम में जरूर रखिए। कैप्टेंसी की अगर बात मैं करूं, ठीक है, तो सबसे सेफ ऑप्शन लोगों को यह लग रहा है कि सुनील नारायण है, जो कि नो डाउट है भी, लेकिन आप इनसे भी सेफ रसेल को मान के चल सकते हो, क्योंकि इनका डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत क्रूशियल है। और प्रीवियसली चार पांच मैच का डेटा हमने दिखाया, तीन मैच में ड्रीम टीम के कैप्टन वही खुद रहे हैं। सो ये एक चीज शो, शो कराता है कि आप इन पे ज्यादा भरोसा कर सकते हो as compare to Sunil Narine, लेकिन टीम में तो आपको इन्हें रखना ही है। बैक करिए, अभी मैं कैप्टन वाइस कैप्टन वाले पेज पे भी आकर के बता दूंगा कि कैसा आपको लेना है। रसेल आपकी टीम के फिक्स प्लेयर होने चाहिए। वही बात करते हैं रमनदीप सिंह, आप ड्रॉप करके चल सकते हो इनको अपनी टीम से, उतना ज्यादा सेफ ऑप्शन लग नहीं रहा है, हालांकि बॉलिंग वगैरह भी श्योरिटी नहीं रहता है। के नीतीश रेड्डी ऑप्शन बेहतरीन है, वेन्यू से सपोर्ट रहेगा, स्पिन कैटेगरी में आते नहीं, बेहतरीन ऑप्शन, जहां बैटिंग से भी बढ़िया करके देंगे। मैं तो कहूंगा इन्हें अपनी टीम में एज अ फिक्स प्लेयर के तौर पर लेकर के जाइए।
दो और ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है शाहबाज अहमद का। अब देखिए शाहबाज अहमद की अगर मैं बात करूं तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है, लेकिन परफॉर्मेंस आया नहीं इस सीजन। अब चूंकि परफॉर्मेंस नहीं आया है और हम लोग अगर आपकी बात आपको मैं अगर आपको बताऊं तो ये जो वेन्यू स्टैट्स देखते हैं, हेड टू हेड देखते हैं, ओवरऑल देखते हैं, इससे कहीं ना कहीं अंदाजा लगता है कि यार कौन प्लेयर चलेगा कौन प्लेयर नहीं चलेगा। और उससे भी बड़ी चीज़ जो हम ड्रीम टीम वाली चीज़ें आप सबके लिए लेकर के आए हैं, इससे हमें और भी आइडिया लग जाता है, सो that हम देख पाते हैं कि यार किसके अंदर पोटेंशियल है, उस 22-23 प्लेयर में कौन 11 प्लेयर बेस्ट निकल के आ पा रहा है। सो, उसमें हमें ना इनका नाम बहुत कम ही बार देखने को मिलता है। लेना भी होगा ना तो यार पहले बैटिंग में कवर करिएगा, क्यों? क्योंकि वहां पे सेकंड बॉलिंग में बॉलिंग करने का ऑप्शन मिल जाए। वैसे मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं अब्दुल समद हो या शाहबाज हो तो कोई एक आपको खेलते शायद ना दिखाई दे। सनवीर सिंह का भी उतना रोल मैं देख नहीं रहा हूं, तो आप इन पर रिस्क लेके चल सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों बॉलिंग सेगमेंट की, मिशेल स्टार्क बेहतरीन खिलाड़ी है, हमें बताने ये मोहताज नहीं है तारुफ के, बेहतरीन खिलाड़ी, कभी भी आपको विकेट निकाल के जाएंगे। एक चीज ध्यान देना, अगर दो ओवर ये पावर प्ले के अंदर कर भी लेते हैं और विकेट नहीं भी मिलता है, ठीक है, इनको, जो कि मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि मिल जाने चाहिए, लेकिन नहीं भी मिलता है तो भी ये डेथ में आकर के अच्छा विकेट लेके जा सकते हैं। सो इसके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, मैं कहूंगा पहले बॉलिंग हो तो मिस आउट नहीं करिए, लेके जाइए। हर्षित राणा इस मैच के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेंगे और हो सकता है कि ये आपको इनके साथ तो कंपेनियन में आए बट मिडिल ओवर में अभी आ सकते हैं। डेफिनेटली आप इनको बैक करिए, मैं कहूंगा फिक्स लेके जाइए, दो विकेट इनसे एक्सपेक्ट करके चल रहा हूं, ठीक है, ये काम करके चलेगा। वरुण चक्रवर्ती आपकी टीम के फिक्स प्लेयर होने चाहिए। अगर आप किसी एक स्पिनर के साथ जाना चाहें इंडिविजुअली तो आप वरुण चक्रवर्ती के साथ जा सकते हो, लेकिन ये ना इनको अगर आप सेकंड बॉलिंग के अंदर लोगे, लोगे तो वहां चांसेस हाई रहेंगे कि आपको विकेट देकर जाए। पहले बैटिंग में तो हाई स्कोर होगा ही होगा। मैं कितना भी लो स्कोर मान के चल रहा हूं तो 190 से लेकर 200 रन मान के चल रहा हूं, कितना रन तो बनेगा ही बनेगा इस वाले पिच पे, क्योंकि दोनों टीम उतनी ही खतरनाक है। एक के पास ट्रेविस हेड है, एक के पास कौन है, सुनील नारायण है, समझ रहे हो आप। तो इसके हिसाब से विकेट मिलते आ, क्या कहते हैं उसको, रन बनते दिखाई दे सकते। वही हमारे पास हैदराबाद की टीम से भी कुछ ऑप्शन है, जिसमें सबसे पहला नाम आता है पैट कमिंस का। पैट कमिंस है एंड उसके बाद दोस्तों हमारे पास कौन है, भुवनेश्वर कुमार है, टी नटराजन। पैट कमिंस भी है और टी नटराजन भी है, ठीक, टी नटराजन अगले वाले पेज पे हम देखेंगे। पैट कमिंस के साथ एक एक्स्ट्रा एडवांटेज ये है ना कि ये ऐसे क्रूशियल टाइम पे आएंगे कि विकेट लेने के चांसेस इनके हाई रहेंगे, पहली चीज। दूसरी चीज, इनकी बैटिंग अगर लकीली कह लो आ जाती है तो बैटिंग से ये रन बना करके दे सकते हैं, ये श्योर है, ये श्योर है कि ये रन बना के दे सकते हैं। तो इसके लिए ये एक बहुत सेफ ऑप्शन हो जाता है अपनी टीम में रखने के लिए। सो इनको अपनी टीम में फिक्स रखना। अब यहां से एक प्लेयर आप फिक्स रख लीजिए, यहां से आप हर्षित राणा या फिर मिशेल स्टार्क को पहले बॉलिंग जिनकी भी हो उन्हें फिक्स रख सकते हैं। यहां से वरुण को रख लिया, तीन प्लेयर हुए, दो और प्लेयर फिक्स करिए वो हैदराबाद की टीम से। यहां पर सबसे पहले आपको देखेंगे भुवनेश्वर कुमार, जिनका रोल आज इस मैच में काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। इसके लिए रहेगा क्योंकि ये आपको पहले बॉलिंग करे या सेकंड बॉलिंग करे, अंडर लाइट बॉल भी हरकत करती है और यहाँ पर ये सबसे ज़्यादा यॉर्कर मारने वाले खिलाड़ी है, जहां इनको सफलता मिल सकती है इस मैच में। जब टीम की पहले बॉलिंग हो तो मैं ज़्यादातर रिकमेंड करूंगा, लेकिन अगर आप एक रिस्क टेकर हो जहां आप बैक करना चाहो कुछ ट्रम्प बड़े प्लेयर को, भुवनेश्वर को बैक कर सकते हो, क्योंकि सिलेक्शन इनका काफ़ी कम आपको दिखाई देगा। ये बात ध्यान देके चलना, ठीक है, आप देख सकते हो।
विजय व्यस्कांत की अगर मैं बात करूं, स्पिन कैटेगरी से आते जरूर है, लेकिन मेरा एक्सपेक्टेशन है कि शायद इनको विकेट ना मिले इस मैच में। विकेट मिले भी तो आप ले क्या कहते हैं, वरुण चक्रवर्ती लेकर के जाए, लेकिन नेवर अंडर एस्टिमेट कोई ऐसे स्पिनर जो आपको टीम में इंडिविजुअली दिखाई दे रहे हैं और ऐसे पिचेस पे जहां पर जनरली हाई स्कोर मैच होने के बाद सेकंड इनिंग के अंदर विकेट मिलते हैं स्पिनर्स को। सो अगर आप कोई ऐसा ट्रम्प कार्ड ढूंढ रहे हैं तो वो ये हो सकते हैं विजय व्यस्कांत इस मैच के लिए काफी बड़े ट्रम्प प्लेयर, जिन्हें आपको सेकेंड इनिंग में जरूर प्रेफर करके चलना चाहिए। दो तीन और प्लेयर है, ध्यान से समझिए। पहला वैभव अरोड़ा, बेहतरीन खिलाड़ी हैं, अच्छा बॉलिंग करते हैं, ठीक है, पावर प्ले के अंदर बॉलिंग करते दिखाई देंगे, लेकिन Mitchell Starc plus Vaibhav Arora, इन दोनों में आपको किसी एक को सेलेक्ट करना पड़ेगा अपनी टीम में लेके जाने के लिए, पहली चीज। दूसरी बात, टी नटराजन हमारे पास, तो यहां पर पैट और टी नटराजन, ठीक है, आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा कि किसे आप लेकर के जाए, या फिर आप ऐसे भी जा सकते हो वैभव अरोड़ा, मिशेल स्टार्क और पैट कमिंस, टी नटराजन, इन चारों के साथ भी जा सकते हो विद वन स्पिनर जो सेकेंड इनिंग में बॉलिंग करने आएंगे। इस तरीके से भी आप टीम बना करके चल सकते हो। अब मैं आपको बताता हूं दोस्तों हमारी टीम के ट्रम्प प्लेयर, यहां तक कोई डाउट है तो बताइए, लेकिन ट्रम्प प्लेयर से पहले क्रेडिट के हिसाब से किसे लेने वाले हैं ये देख लेते हैं। अब ये क्या चीज है, क्रेडिट के हिसाब से हम देखते हैं कि हमारी टीम अस्सी से लेकर के पचासी से लेकर के नब्बे क्रेडिट की के बीच की होनी चाहिए। इससे हमें आइडिया लग जाता है कि हम किस प्लेयर पर ड्रॉप करने का रिस्क लेकर के चल सकते हैं। जैसे आज के इस मैच में भी नौ क्रेडिट के चार प्लेयर हैं तो हम लेंगे इसमें से तीन प्लेयर, ठीक है, यानी कि 60 परसेंट प्लेयर हम नौ क्रेडिट वाले लेकर के जाएंगे। साढ़े छह, साढ़े आठ क्रेडिट के चार प्लेयर हैं, हम लेंगे दो प्लेयर। आठ क्रेडिट के चार हैं, हम लेंगे दो प्लेयर। साढ़े सात के चार प्लेयर हैं, हम लेंगे दो प्लेयर। इस तरीके से प्लेयर है। अब कौन कौन वो प्लेयर है ध्यान से देखते चलिए। सबसे पहले नौ क्रेडिट के जो प्लेयर है हमारे पास वो चार कौन है, Heinrich Klaasen, Travis Head, Sunil Narine, Andre Russell. अगर इसमें से आपको रिस्क लेना हो तो पहला ऑप्शन आप हेनरिच क्लासेन पर रिस्क लेके चल सकते हो, इसीलिए मैंने आपको बताया था कि आप ना गुरबाज को बैक करके चल सकते हो। क्या पता सिनेरियो इस तरीके से भी आपको दिखाई दे ड्रीम टीम का, जहां गुरबाज ड्रीम टीम के ड्रीम टीम में आ जाए और फिर यहां पर आपको ट्रेविस हेड आते दिख जाए और सुनील नारायण और रसल दिख जाए। अगर आप दो ही प्लेयर नौ क्रेडिट के लेना चाहो, ठीक है, और एक और पे रिस्क लेना चाहो तो ट्रेविस हेड पे रिस्क लेकर के आप यहां पर सीधा सीधा अभिषेक को बैक कर सकते हो अपनी टीम में, क्योंकि ट्रेविस हेड हो या फिर सुनील नारायण हो, विद बैट ये मतलब हमेशा हर बॉल पे धड़क दिल पे ही हाथ रख के ये लोग खेलते हैं, कब आउट होंगे इस तरीके का भरोसा नहीं होता है, तो ये चीज कर सकते हैं। अगर आप अभिषेक, ट्रेविस हेड दोनों को बैक करके चल रहे हो, ठीक है, तो फिर यहां से नौ क्रेडिट के कितने प्लेयर हो जाएंगे, तीन प्लेयर हो जाएंगे। फिर यहां पर आपको जो रिस्क लेना है वो आप लेके जा सकते हो वरुण चक्रवर्ती पे या फिर पैट या फिर टी नटराजन में किसी एक पे, समझ रहे हो, यानी कि साढ़े आठ क्रेडिट के ये चार प्लेयर है, तो इसमें से हम इस तरीके से रिस्क लेके चलेंगे। सात क्रेडिट के प्लेयर कुछ दिखाई ना देंगे, आ, देंगे आप, आप आपको अगले पेज पे, लेकिन आठ क्रेडिट की बात करते हैं। चार प्लेयर हमारे पास है, श्रेयस अय्यर, वेंकटेश अय्यर, मिशेल स्टार्क, भुवनेश्वर कुमार। सबसे पहला रिस्क आप वेंकटेश पे लेके जा सकते हो इस मैच में। दूसरा रिस्क अगर आपको लेना हो तो आप दोस्तों मिशेल स्टार्क और श्रेयस दोनों में से किसी एक पे लेके जा सकते हो। जो थर्ड जो सेक्शन है वो हमारे पास साढ़े सात क्रेडिट का है, जिसमें गुरबाज है, रिंकू सिंह है, नीतीश रेड्डी है और हर्षित राणा है। गुरबाज पर रिस्क तब लेना जब आप वहां से बैक कर रहे हो क्लासेन को, क्योंकि एक ही ऑप्शन है किसका हमारे पास, विकेट कीपर का। उसके बाद रिंकू सिंह पे रिस्क ले सकते हैं इस मैच में, और फिर यहाँ पर हर्षित राणा के नीतीश रेड्डी में किसी एक पे ले सकते हैं रिस्क। ठीक, इस तरीके से हम यहाँ से ओवरऑल जो हम प्लेयर्स लेने वाले हैं, मेरा मकसद है कि हम 90 से लेकर पचासी से लेकर 90 क्रेडिट के बीच की टीम बना करके चले। ये बताने का मेरा सिंपल सिंपल मकसद यही है। अब देखिए हमारे पास ऑप्शन है साढ़े छह क्रेडिट के चार ऑप्शन, राहुल त्रिपाठी, अब्दुल समद, आप अब्दुल समद का रोल मैंने बताया दिया है, शाहबाज है बता ही दिया है, और रमनदीप है, यानी तीन प्लेयर यहाँ से छोड़ सकते हैं, त्रिपाठी एक अच्छे ऑप्शन हो जाते हैं। साढ़े पांच क्रेडिट के तीन प्लेयर है, विजय व्यासकांत जो कि सेकंड बॉलिंग में इंपॉर्टेंट रहेंगे, सनवीर सिंह ड्रॉप कर सकते हैं और अनुकूल राय ड्रॉप किया जा सकता है, यानी कि उतना अच्छा रोल ना रहे, इसीलिए बड़े प्लेयर जो है ना बड़े क्रेडिट के वो इंपॉर्टेंट होते दिखाई दे रहे थे। हमारी टीम के लिए ट्रंप प्लेयर कौन होंगे, ऑप्शन देखिए आपकी स्क्रीन पे। सबसे पहला Rahul Tripathi, top three top four player में खेलते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे, है ना, ये डार्क हॉर्स मान करके चल सकते हो इस मैच के लिए, आप बैक कर सकते हो। उसके बाद है शाहबाज अहमद, पहले बैटिंग में इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि कुछ ना कुछ बॉलिंग तो कर ही ले रहे हैं ना, और टॉप ऑर्डर में खेल भी जा रहे हैं। फिर है यहाँ पर भुवी, जो कि आपको अंडरलाइट बॉल किस तरीके से ये करते हैं ये हमें आपको एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। मोस्ट यॉर्कर मारने वाले खिलाड़ियों में शामिल है टॉप टू नंबर पे बुमराह के बाद में। सो डेफिनेटली आपको इस खिलाड़ी को कंसीडर करना चाहिए। मैं तो कहूंगा पहले बॉलिंग में ज्यादा इफेक्टिव होंगे, लेकिन सेकंड बॉलिंग में भी बुरा ऑप्शन नहीं है। हर्षित राणा बहुत कम लोग लेके जा रहे हैं, और विजय व्यासकांत, ये खिलाड़ी सेकंड इनिंग में जरूर कवर किया जाना चाहिए और वो पहले बॉलिंग में आप कर सकते हैं। हमारी टीम के कैप्टन वाइस कैप्टन कौन होंगे, उससे पहले हम अभी तक कौन कौन कैप्टन वाइस कैप्टन हमारी टीम में अभी तक बन चुके हैं दोनों टीम की तरफ से, ड्रीम टीम के। सबसे पहले हैदराबाद की टीम से देखिए नीतीश रेड्डी, उनादकाट। अच्छा, उनादकाट के भी खेलने के चांसेस है, मैं शुरू में मिस कर दिया। उनादकाट को बैक करना चाहिए, मार्को यानसन को अगर वो नहीं कर रहे हैं तो उनादकाट को भी बैक कर सकते हैं, क्योंकि एक जो बैट्समैन अब्दुल समद हो या फिर शाहबाज अहमद हो, उसमें से एक को बिठाना चाहिए इस मैच में, एक एक्स्ट्रा बॉलर के साथ जरूर जाना चाहिए टीम को। ये भी एक बार वाइस कैप्टन बन चुके हैं। ट्रेविस हेड है, नटराजन, ट्रेविस हेड, फिर अगेन मार्करम, क्लासेन और भी सो ऑन प्लेयर है। केकेआर की टीम से भी है Sunil Narine, Harshit Rana, Mitchell Starc. Maximum time Sunil Narine का नाम आपको दिखाई देगा, फिर रसेल का नाम दिखाई देगा, स्टार्क है, उसके बाद दोस्तों रसेल है, फिलिप साल्ट थे तो थे ही, और फिलिप साल्ट की जगह रहमानुल्लाह गुरबाज है, जो कि एक देखने वाली बात रहेगी कि इस मैच में कैसा परफॉर्मेंस आएगा, मैंने ऑलरेडी आपको बता ही दिया है। इस मैच का जो कैप्टन वाइस कैप्टन हम, हम लोग बनाने वाले हैं वो बनाने वाले हैं दोस्तों, ध्यान से देखिए। सबसे पहले आप ना वीसी में कवर करके चल सकते हो किसको, सुनील नारायण को। बॉलिंग का बैकअप पूरे चार ओवर बॉलिंग करते हैं, बैटिंग कुछ ना कुछ कर ही लेंगे, बहुत फास्ट खेलते हैं इसके लिए। दूसरा ऑप्शन हमारे पास कौन है, श्रेयस अय्यर का। इन्हें आज भी हम सीवीसी के तौर पे आपको कहेंगे, रिकमेंड करके चलेंगे। हालांकि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि तीस पैंतीस रन ये जनरली बना करके जाते हैं। ड्रीम टीम में तो एक्सपेक्ट कर ही रहा हूं, लेकिन आप रेयर कैप्टन वाइस कैप्टन चुनते, चुनना चाहते हैं जो कि एकदम हटके हो, तो आप इनको कर सकते हैं। अपॉर्चुनिटी भी ऐसा नहीं कि सीधा ही बना लेना है, मौका भी है, बड़े खिलाड़ी है, बड़े मैच में अच्छा परफॉर्म करके कभी भी दे सकते हैं, तो एक इन्हें करके चल सकते हो। रसेल जो कि आपको सीबीसी करना चाहिए, बॉलिंग का पूरा बैकअप रहता है। फिर यहाँ पर ट्रेविस है। अब ये देखिए, ये दो नाम ना अगर आप कुछ आ, मतलब अलग करना चाहते हैं, कुछ यूनिक करना चाहते हैं सीवीसी में, आप ट्रेविस हेड को भी सीवीसी के तौर पे लेकर के, जो कि जनरली लोग जाएंगे भी, बट आप भी जा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं एक नाम हाईलाइट जो कर रहा हूँ वो श्रेयस अय्यर, इनको कंसिडर जरूर करना। दूसरा नाम जो है के नीतीश रेड्डी का, तीन ओवर मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इस मैच में, अगर ये इतने ओवर करते हैं तो बेहतरीन ऑप्शन रहेंगे कैप्टन वाइस कैप्टन के। दो और प्लेयर जो है मैं बताता हूँ, एक ही प्लेयर है बेसिकली, वो है Mitchell Starc and T Natarajan, जिनकी भी पहले बॉलिंग हो वो आपकी टीम में होनी चाहिए एज अ सीवीसी। ये भी टीम आपको बना करके चलनी है कि किसी न किसी बॉलर को कैप्टन जरूर आपको करके चलना है। ये तो हो गया कैप्टन वाइस कैप्टन की बातें। फिर हमारी टीम में किसको फिक्स लेने वाले हैं, उससे पहले ड्रॉप किसे करने वाले हैं ये देख लेते हैं। वेंकटेश पे रिस्क ले सकते हो, रमनदीप पे ले सकते हो, शाहबाज पे ले सकते हो, अब्दुल समद पे, सनवीर पे और रिंकू पे, ये आप रिस्क ले सकते हो। फिर हम इस मैच में फिक्स किसको लेंगे, हमारी टीम के फिक्स प्लेयर होंगे ट्रेविस हेड और Shreyas Iyer, Sunil Narine, Andre Russell, Pat Cummins, Nitish Reddy, के नीतीश रेड्डी और फिर मिशेल स्टार्क, ये हमारे फिक्स प्लेयर होंगे। अगर जैनसन खेलते हैं, यानसन, मार्को यानसन अगर खेलते हैं, ठीक है, तो हम उन्हें भी अपनी टीम में एज अ फिक्स प्लेयर लेकर के जाएंगे। अब दोस्तों हम आपको बताते हैं आज की इस मैच में दो ऐसे कौन खिलाड़ी जिन्हें एक साथ अपनी टीम में नहीं लेना, जिसमें सबसे पहले आएंगे वैभव और स्टार्क। मैंने एक और चीज बताया है, अब वैभव, स्टार्क और पैट कमिंस, टी नटराजन, इन चारों के साथ जाके एक स्पिनर लेके पांच बॉलर के साथ भी जा सकते हो, ये बात भी ध्यान देके चलना। वेंकटेश, श्रेयस अय्यर, उसके बाद एक साथ नहीं लेना इन दोनों को, रिंकू और रमनदीप को एक साथ नहीं लेना है, सनवीर अब्दुल समद को एक साथ नहीं लेना है, शाहबाज नीतीश रेड्डी को एक साथ नहीं लेना है। और आप एक काम, एक रिस्क का अलग कॉम्बिनेशन जो बनाना उसमें आप पैट और टी नटराजन को भी एक साथ अपनी टीम में लेने की कोशिश नहीं करना, हालांकि बहुत रिस्की है, बट ये टीम भी आप बना करके जरूर चलना। बाकी हमारी फाइनल टीम हमारे TELEGRAM पे मिलने वाला है, ये सभी जो भी रिसर्च आपने देखा इन सबके बेसिस पे एक फाइनल टीम जो आउटपुट होता है वो TELEGRAM पे मिलेगा। TELEGRAM जरूर ज्वाइन करेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, सबसे ऊपर My11Circle का लिंक है, उसके नीचे आपको TELEGRAM का लिंक दिखेगा। लाइक नहीं किया वीडियो को तो लाइक कर दीजिए, एक लाइक करने में कितना टाइम ही लगता है यार। वीडियो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लेना TELEGRAM.